किसान भाइयों, इस समय पर अधिकतर क्षेत्रों में जो सोयाबीन की फसल है उसमें फलियां बनना प्रारंभ हो चुकी है। फलियां बनते समय पौधे में मुख्य रूप से कुछ पोषक तत्वों की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। अगर उनका प्रयोग किसान भाई कर लेते हैं तो काफ़ी अच्छे रिजल्ट आपको मिलते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं एन पी के जीरो बावन चौंतीस की। तो किसान भाइयों, अगर आपके सोयाबीन की फसल में फलियां बनना शुरू हो चुकी है तो जब फलियां बनना शुरू होती है, फूल झड़ने के बाद जब फलियां की प्रारंभिक अवस्था शुरू होती है, उस समय आप एन पी के जीरो बावन चौंतीस का प्रयोग करें। एन पी के जीरो बावन चौंतीस का प्रयोग करने से सोयाबीन की फसल में फलियों का विकास अच्छे से होता है और फलियाँ तीन से चार दानों की बनती है। इसके अलावा बात करते हैं कि एन पी के तेरह जीरो पैंतालीस के बारे में, तो इसमें तेरह प्रतिशत नाइट्रोजन और पैंतालीस प्रतिशत पोटास की मात्रा पाई जाती है। अगर आपके खेत में नाइट्रोजन की कमी है और पोटास की अधिकता है तो आप इस खाद का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन इसका अच्छा रिजल्ट पाने के लिए आप फलियां बनते समय इसकी जगह पर आप एन पी के जीरो बावन चौंतीस का प्रयोग करें। एन पी के तेरह जीरो पैंतालीस का अगर आप प्रयोग करना चाहते हैं तो सोयाबीन की फ्लोरिंग अवस्था में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। हालांकि फलियां बनते समय भी बहुत से किसान भाई इसका प्रयोग करते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से सोयाबीन में फलियां बनते समय आपको एन पी के जीरो बावन चौंतीस का प्रयोग करना चाहिए। अब बात आती है एन पी के जीरो जीरो पचास के प्रयोग की। इस खाद का प्रयोग आपको कब करना चाहिए? किसान भाइयों, जब पूरे खेत में फलियां आ जाए और दाने बढ़ने शुरू हो जाते हैं, यानी कि फलियों में दानों का भराव शुरू हो जाता है, उस समय आपको एन पी के जीरो जीरो पचास का प्रयोग करना चाहिए। इसमें पोटास और सल्फर का कॉम्बिनेशन पाया जाता है, जिससे सोयाबीन की फलियों में दाने अच्छे से बढ़ते हैं, दाना मोटा, वजनदार, चमकीला बनता है, जिससे हमारा उत्पादन ज़्यादा निकलता है। एन पी के खादों की मात्रा जो रहती है प्रति एकड़ एक किलोग्राम रहती है। आप, आप इनको पानी में मिलाकर आसानी से स्प्रे कर सकते हैं। कम से कम खर्चे में इन खादों का अच्छा रिजल्ट आप ले सकते हैं। किसान भाइयों, आज हमने बात करी कि सोयाबीन की फसल की फ्लोरिंग से फलियां बनने वाली अवस्था में कौन सा एनपीके डालना चाहिए जिससे बेहतर रिजल्ट मिले। आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।